नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंग खर्ना हुए उपैथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे वेट गेन के विशह में वेट गेन मतलब वजन बढ़ाने के विशह में अभी एक वीडियो हमने डाला था वेट लॉस का, उससे बहुत लोग लाब उठाए, बहुत लोग उसको देख रहे हैं लेकिन कई साथियों का कहना है, साभ हमारा वेट तो बहुत ज़्यादा कम है और हमको वेट बढ़ाना है तो आज हम आपको बताते हैं, वेट गेन करने की दसकारगर होमियोपेथिक दवाए सबसे पहले साथियों इस्थिती समझ लेते हैं इस्थिती क्या होती है, वेट एक होती है वेट लॉस यानि कि आपका वजन अनिक्स्प्लेंड तरह से घट रहा है तो अगर आपका वजन 6-12 महीने में 5% से घटे जिससे आप बहुत दुबले पतले होने की स्थिती में आ जाएं तो वहाँ अनिक्स्प्लेंड वेट लॉस कहलाता है और उसके बाद आप दुबले हो जाते हैं और फिर आपके मन में सवाल उकता है कि अब हम मोटे कैसे हों तो वहाँ इस्थिती एक होती है दूसरी होती, आप बचपन से ही दुबले-पतले हैं और बचपन से ही आप कमजोर बने है तो मैं आपको बताऊंगा इसको ठीक करने की 10 कारगर होमियोपेटिक दवाएं सबसे उससे पहले साथियों बता दूँ कि आपको कोई भी दवा बिना कुसलची की चक से पूछे नहीं लेनी है क्योंकि जो दवा फाइदा करती है वो नुफसान भी कर सकती है बताते हैं साथियों आपको वेट गेन करने के लिए कुछ कारगर होमियोपेटिक दवाएं साथियों सबसे टॉप दवा जो होमियोपेटि में है वेट गेन करने की वहाई आयोडम आयोडम इसलिए होमियोपेटि में वेट गेन करने की सबसे टॉप दवा है क्योंकि नॉर्मल केस में होता यह है आपके मन में भी शायदी आता होगा कि हम बहुत अच्छा खा पी रहे हैं भरपूर खुराक ले रहे हैं भरपूर डाइट ले रहे हैं फिर भी हमारा वेट नहीं बढ़ रहा है तो वहाँ जो इस्तिती होती है उसके ठीक करने की हमियोपैथी में दब आयोडम है आइडियों 1 एम की तीन खुराक पचपच मिनिट के फासले पर वीकली आप अपने बच्चे को दे सकते हैं या ले सकते हैं जिसको भी आदिकत हो जब आपका वेट गें ना हो रहा हो आप बहुत अच्छे से खा रहे हो आपके बोडी में बहुत गर्मी होती हो हीट होती हो आपको गरम बहुत लगता हो और आपका वेट कम की तरफ जा रहा हो बढ़ना रहा हो तो आयोडम is the drug of the choice इसको लेकर आप लाप पा सकते हैं एक स्थिति आती है साथियों कि आपका मेंसेस इरेगुलर हो और आप दुबले पतले बने हो आप वेट गें करना चाहते हो तो उस स्थिति में जब आप दुबले पतले हैं आपका पीरियड मेंसेस रेगुलर नहीं है और आप वेट गें करना चाहते हैं वेट गेन करने की सबसे अच्छी दवा फॉस्फॉरस है आप फॉस्फॉरस वन एम की तीन खुराक पच्पच मिनट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंगे कि आपका मेंसेज भी रेगुलर हो गया और आपका वेट गेन भी हो गया फॉस्फॉरस के मरीज को ठंडा च दिप्रेशन में चले गए हो और आपका वजन कम हो गया और अब आप ऐसे हो गया हो कि आप कैसे वेट बढ़े अगर उस कंडिशन में आपका वेट लॉस हुआ है और आप चाहते हैं वेट बढ़ जाए तो वेट बढ़ाने की बहुत कारगर दवा है नेट्रम यूराटिक अब ऑच इचले बढ़ाने कि वेट दॉन को गया है ओच और नेट्रम यूराटिक वाया हुआ हुआ है क् Completely is the drug of the choice for the person who is suffering from this depression from long time and now he is losing his weight, he or she is losing his weight and wants to gain weight, then नेट्रम यूराणे बढ़ाने चाहिए नेट्ड़ाए एक स्तिति आती है थोड़ी अजीब और गरीव स्तिति हो के हाथ पेर पतले हो रहे हैं आप दुबले पतले बने और अपने को असाइज मैसूस कर रहे हैं अगर वह स्थिति है सातियों तो उसको ठीक करने के हो पैदी में दो बहुत कारगर दवाएं पहली दवा है बराइटा कार्व और दूसरी दवा है कलकेजिया कार्व बराइटा कर 30 तो दुबून दिन में तीन बार आप उसे सिती में ले सकते हैं कि जब किसी बच्चे के दाथ न निकल रहे हो दुबला पतला बना हो उसकी टीथ इवलपमेंट बहुत लेस हो रहा हो सर से उसके बहुत पसीना आता हो और उसको ठंड़क चारा लगती हो उसे सिती को ठीक क करने की हुमियोपैथी में कारगरदवा कलकरियाकार 30 है फिर साती हुए कि स्थिति आती है कि आप बहुत वीक हैं इमेसियेटेड हैं दुबले पतले हैं वेट गेन करना चाहते हैं लेकिन आपका इतना डाउन फीलिंग रहती है आपके अंदर कि आपको खाने का मन नहीं करता सारा गुस्टा खाने पे उतार रहे हूं तो उसे सिति को ठीक करने की और आपके वेट गिन करने की सबसे चीज़ावा इगनेशिया अमारा है आप इगनीशिया 30 दो दो बून दिन में 3 बार ले लें आप देखेंगे कि आपका जो खाने से एवर्जन है गुस्से या दुख के कारण वहाँ भी खतम हो गया और फिर आप खाना खाने लगे और आपका वेट बढ़ गया फिर एक स्थिति आती है जो की बच्चों में अखसर दे जाती कि इतना डाईरिया हुआ कि उनका वजन नहीं बढ़ पा रहा है तो हगरЗ में तीन बार दो दो बून दिन में तीन बार अपने बच्चे को दे दें या जिसको भी वेट गिन करना उसको दे दें अगर उसको chronic diarrhea रहा है उसको loss of vital fluids हुए हैं तो यहां दबा उसको regain करके weight gain करा देगी फिर एक स्थिती आती है जब हमारे बच्चे बहुत कमजोर होते हैं उनका weight नहीं बढ़ रहा हुता है उनकी हड्डियां बहुत कमजोर होती है उनकी spine यानी read की हड्डी बहुत weak होती हो जुके हुए होते हैं अगर यहां स्थिती है किसी बच्चे में तो उस गोली दिन में चार बार दे दें आप देखेंगे कि बच्चे का weight gain होने लगा उसका बोन्स भी स्ट्रॉंग होने लगा फिर एक स्थिती आती है सातियों कि आप कुछ भी खा रहे हैं और खाते ही आप प्लेटिन जा रहे हैं आपको पॉटी जाना पढ़ रहा है मोशन पास नहीं हो रहा तो weight gain करने की और इस कैफियस से जो खाने के तुरंट बाद आपको मोशन जाना पढ़ता है और अन्डाइजिस्टेट फूट पार्टिकल आता है उन से दोनों चीजों को ठीक करने की सबसे अची दवा चिनिनम आर्स निकम हैं आप चिनिनम आर्स निकम थाट आती है साथियों कि आपका एक तो weight कम है weight नहीं बढ़ रहा है आप उसके लिए परिशान है और कुछ भी खाते हैं तो उल्टी हो जाती है तो अगर यहां स्थिति आप में हो तो इस स्थिति को भी ठीक करने की होमियोपैती में बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है परिशान होमियोपैती में बहुत अच्छा कर देगा फिर एक स्थिति आती है कि आप में खून की बहुत कमी है आप अनीमिक है और आपका weight gain नहीं हो रहा है तो अगर यह स्थिति आपको हो कि आपको खून की बहुत कमी हो आप अनीमिक हो आखों के चारों तरफ नीले घेर हों काले घेरे हों और आपका weight gain नहीं हो रहा हो तो उस weakness की इस्थिति में आपको weight gain कराने की बहुत कारगर दवा हो में परती में फिरम मिटैलिकम है फिरम मिटैलिकम 30 दो दो बून दिन में तीन बार आप उसे स्थिति में ले सकते हैं जब आपके बहुत जादा weakness हो हीमोग की ते घरवाले घर के व्यक्ति लगने लगेंगे एक स्थिति आती है साथियों कि आप हमेशा दुखी रहते हों और दुख के कारण आपका स्रीव खुल गया हो अगर या स्थिति आप में है तो इसे स्थिति को भी weight gain करने की खास और से महिलाओं में बहुत अच्छी दवा है सीप्या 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 30 दो तो बुंद आप दिन में तीन बार इस्थिति में ले सकते हैं जब आपके दुखी रहने के कारण आपका सरीर घुल गया हो, वेट लॉस हो गया हो और आप वेट गेन चाहते हों तो CPI 30 का सेवन करने से आपके वेट गेन हो जाएगा फिर एक सिती आती है साथियों कि आपका लिवर वीक हो गया और उससे आपका वेट गेन ना हो रहा हो आप कमजोर बने हो हुम्यों पैती में सबसे अची दवा लाइको पोडियम क्लेवेटम है आप लाइको पोडियम 30 दो दो बून दिन में तीन बाल ले ले लें आप देखेंगे कि आपका लिवर का फंक्शन भी अच्छा हो गया पेट की गुरुड़ा हाड गैस भी खतम हो गया भारीपन लोर अब्डामिन का खतम हो गया और आपका वेट गेन होने लगा एक स्थिति आती है कि जब आपको एक तो वेट कम हो रहा है उपर से आपको कुछ खाने का मन नहीं कर रहा है खाना देख के उकाई आती है तो अगर यहाँ कंडिशन आप में है कि आपको खाना देख के उकाई आती है और आपका वेट गेन नहीं हो रहा तो इस स्थिति को नौजिया की feeling खतम हो जाएगी, पेट का दर्थ खतम हो जाएगा, motion एक बार में होने लगेगा, और आप complete motion होने लगेगा, incomplete stool नहीं रहेगा, और आपका weight gain भी होने लगेगा, यहाँ सातियों को दवाएं थी weight gain की, मैं समझता हूँ मैंने अपने उन सातियों की शिकायत को दूर कर दिया होगा, या बलकि यूँ कहें मेरे साती शिकायत तो नहीं करते हैं, लेकिन की request को पूरा कर दिया गया होगा, कि साब आपने weight loss का वीडियो डाला, weight gain का नहीं डाला, आपके सामने यहाँ वीडियो है, जिसमें weight gain की बहुत कारगर दवाएं हैं, और अच्छा खाना पीना, दवा का replacement नहीं होता है कभी, आप अच्छा खाएं, अच्छा सोचें, आपका weight gain होने लगेगा, और 4 केला, एक ग्लास दूस शहर डाल के बहुत अच्छा फार्मूला है, weight gain कराने के लिए, तीन महिना जरूर लगता है, अगर इस फार्मूले को आप मुस्तकिल करें, तो आपका weight gain हो जाएगा, अगर आपके मन में कोई query हो साती हो, तो YouTube notification panel में अपने question को लिख सकते हैं, यहां में WhatsApp कर सकते हैं, 94, 15, 786, 303 पर, आपको संतोच जनक जबाब देने का प्रियास किया जाएगा, आपका हमारे साथ रहने के लिए, साज उनने के लिए इस वीडियो को share करने के लिए, और पूरी बात को आगे बढ़ाने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, अगर आपको यहाँ वीडियो पसंद आया हो, तो इसको share, like, subscribe इस channel को जरूर कीजिएगा, धन्यवाद, बहुत बढ़ाने के लिए, कर दो कर दो